Hello everyone, welcome to my channel Deepti Deepam world. आज हम हिंदी grammar में करने जा रहे हैं अधिकरण कारक। कारक कर रहे थे, कारक के भेद जाने, उसके चिन्ह जाने, उसके बाद हम आज एक एक करके कारक के भेदों का उदाहरण। आज हम अधिकरण कारक का जानेंगे। तो अधिकरण कारक किसे कहा जाता है? और एक एक चीज़ और कहना चाहूँगी, जो मेरे चैनल पर पहली बार है प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा ले ताकि मेरे नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो चलिए अधिकरण कारक किसे कहा जाता है जानते जानते हैं। संज्ञा, सर्वनाम सर्वनाम के जिस रूप से रूप से किसी वस्तु वस्तु या व्यक्ति के आधार का बोध हो, वह अधिकरण कारक कहलाता
हम ट्रेन में बैठे हैं
है। जैसे कि इसका चिन्ह क्या था हमारा? चिन्ह तो हमें पता था कि मैं, पे, पर, के, ऊपर, ये सब था। ठीक है, चलिए अब इसके उदाहरण जानते हैं। उदाहरण उदाहरण मान लीजिए क्या हो सकता है। मेरे पानी में मछली रहती है। यहाँ अधिकरण कौन सा है? यहाँ पे अधिकरण आपका पानी है। पानी क्यों है? अब चलिए डेफिनेशन की ओर बढ़ जाते हैं। जिस रूप से किसी वस्तु या व्यक्ति के आधार का बोध हो, यानी कि जो हम अधिकरण कारक का मतलब है कि जिसके हम आधारित रहते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि हम जिस पे आधारित हैं वो हमारा क्या है? अधिकरण कारक है। तो जैसे कि यहाँ पे देखिए उदाहरण में पानी में मछली रहती है, तो मछली रहती है इसमें पानी में, पानी उसका आधार है, अगर पानी में वो नहीं रहेगी तो वो क्या मर सकती है। तो इसीलिए पानी जो है वो अधिकरण कारक है। ठीक है, चलिए एक और उदाहरण। भंवरा फूलों पर मडरा मडराता है। तो देखिए यहाँ पे क्या है, भंवरा फूलों पर, तो क्या उसका आधार है, फूल है, तो ये आपका अधिकरण कारक है, फूलों पर, क्योंकि यहाँ पे पर भी है, तो ये आपके अधिकरण कारक हो गए। जो जिसका आधार होता है वही अधिकरण कारक होता है। अगर कभी पहचान करने के लिए आए तो आप आसानी से पहचान कर सकते हो। तो इसी के साथ हमारा आज का जो वीडियो था अधिकरण कारक, हम एक ही करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में इसके बात करेंगे। So I hope so video पसंद आया हो। वीडियो पसंद है और अच्छे से समझ में आए तो प्लीज़ कमेंट करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और शेयर लाइक किए बिना वीडियो को स्किप ना करें और पूरा फुल वॉच करें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye and thank you.